नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों इस ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ rhea ने जो बताया कि सुशांत सिंह rajput से कैसे उनको प्यार हुआ था, किस तरह से ये कार्रवाई चली थी और किस तरह से ये आगे जा कर के क्या मोड़ ले लिया। तो ये बहुत ही अच्छा वीडियो है और ज़्यादा से ज़्यादा ये दो या तीन मिनट का वीडियो है, तो इसे ज़रूर देखना ताकि आपको पूरी बात समझ में आए और अपना राय और अपना विचार हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर देना। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ सबसे पहले हमारे चैनल से मिलती रहे। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। दोस्तों Rhea Chakraborty का खुद कहना है और उनके दोस्त से भी ये पता चला है कि Rhea Chakraborty और सुशांत सिंह rajput की मुलाकात जो है वो 2019 में अप्रैल के महीने में हुई थी। वो उस समय मिले थे जब कि एक स्क्रीनिंग के जरिए, कह सकते हैं कि एक मूवी स्क्रीनिंग के जरिए दोनों की मुलाकात हुई थी और ये दोनों की मुलाकात आगे जा कर के कह सकते हैं कि एक अलग लेवल पे चली गई। एक अलग एक अलग लेवल कहने का मतलब है कि एक एक मतलब मतलब आस्ते आस्ते ये रिलेशनशिप में चेंजेस होने लगा। ये मुलाकात तब स्टार्ट हुआ कि जब जुलाई या अगस्त मास में एक ट्रिप ऑर्गेनाइज किया गया था सुशांत singh के तरफ से और जिसमें Rhea Chakraborty और उसके दोस्त भी शामिल हुए, लेकिन उसमें उस तरह का बॉन्डिंग नहीं था। लेकिन उस ट्रिप में जा कर के उन Rhea Chakraborty के फ्रेंड ने ही कहा था कि Rhea Chakraborty के दिल में एक अलग सी फीलिंग होने लगी सुशांत singh के लिए। उसे लगने लगा कि यही मेरा लाइफ पार्टनर आगे जा कर के हो सकता है, या फिर ऐसा कुछ होने लगा जिसे वो मतलब कह सकते हैं कि एक अलग फीलिंग होता है जब किसी को जब कोई चाहता है तो उसके लिए एक अलग फीलिंग होती है, तो उस तरह का फीलिंग होने लगा था। उसके बाद से एक या दो महीने बाद से जब वापस Rhea Chakraborty मुंबई आई तो फिर वो उसने अपने दोस्त को बताया कि मुझे सुशांत सिंह rajput के लिए कुछ होने लगा है, यानी कुछ अलग फीलिंग होने लगा। तब उनके दोस्त ने कहा कि ये आप उससे जा कर के जरूर बताएं। तब Rhea Chakraborty ने फिर एक मुलाकात हुई सुशांत सिंह rajput से नवंबर, I think नवंबर नवंबर के महीने में। तब वो दोनों मतलब एक दूसरे को डेट करने लगे। ये अब ये जो रिलेशन था वो और भी पुख्ता होने लगा और भी मजबूत होने लगा। आगे जा कर के ये रिलेशन, उसके बाद से ये दोनों आ, मतलब कह सकते हैं कि रिलेशनशिप में रहने लगे और एक साथ रहने लगे, एक साथ टाइम बिताने लगे। कुछ आपने बहुत सारे पिक्चर्स देखे होंगे इंस्टाग्राम में, चाहे वो rhea के अकाउंट से हो, चाहे वो सुशांत सिंह rajput के अकाउंट से हो, बहुत सारे पिक्चर क्लिक किए गए, चाहे वो लद्दाख में हो, चाहे और भी कहीं भी दूसरे देश में हो या फिर भारत में हो, कोई भी दूसरे राज्य में हो, तो बहुत सारे पिक्चर्स आने लगे। उसके बाद से दोनों मीडिया से काफ़ी दूर कुछ दिनों के लिए हो गए और कह सकते हैं कि वो अपना पिक्चर्स ना ही SHARE कर रहे थे, ना ही कुछ अपना कुछ अपडेट्स दे रहे थे, जिस वजह से ऐसा लगने लगा कि rhea और सुशांत सिंह राजपूत अब दोनों शादी करने वाले हैं। लेकिन ये कहानी तब 2020 जब आया तब ये कहानी ने टर्न लिया और सबके सबको चौंका करके रख दिया। जब खबर आई कि सुशांत सिंह राजपूत अब इस दुनिया में नहीं रहे, तब उसके बाद से सवाल उठने लगे कि एक ही लड़की के पीछे सुशांत सिंह राजपूत इतने दिन से एक रिलेशनशिप में था, तो हो सकता है कि यही लड़की ने सुशांत सिंह राजपूत के पैसे को लेकर के और उसका काम तमाम कर दिया। तो दोस्तों, एक मतलब आप अगर न्यूट्रली सोचें, यानी कि ना ही आप सुशांत के फ़ैन हो, ना ही आप Rhea Chakraborty के समर्थक हो या फिर हेटर्स हो, अगर आप एक मतलब कह सकते हैं कि आप एक मतलब निष्पक्ष भाव से अगर सोचें तो आपको पता चलेगा कि Rhea Chakraborty के ऊपर जो भी आरोप लगाए जा रहे हैं फिलहाल अभी वो साबित नहीं हो चुका है और ऐसा लगता है कि ये आरोप जो है वो गलत है। मैं ऐसा कह रहा हूँ आपको, जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप सोचोगे कि एक लड़की जो इतने दिनों से रिलेशनशिप में थी सुशांत सिंह राजपूत के साथ और वो खुश भी थी और सुशांत सिंह राजपूत भी खुश था, लेकिन मैं मैं ये एक एंगल को मतलब कह सकते हैं कि एजम्पशंस करके बता रहा हूँ, जैसे कि ड्रग्स का मामला उसे छोड़ करके बता रहा हूँ कि मतलब ऐसा हो सकता था। तो Rhea Chakraborty जो थी वो एक मतलब रिलेशनशिप में थी, तो उस समय दोनों ही खुश थे और लास्ट तक जो पिक्चर्स आई उसमें दोनों ही खुशी लग रहे थे। लेकिन ये कहानी तब टर्न आई जब एक मतलब कह सकते हैं कि ड्रग्स का एंटर हुआ, उसके बाद दोनों आदी होने लगे और हो सकता है कि सुशांत सिंह राजपूत, Rhea Chakraborty ये दोनों ही ड्रग्स लेने लगे। हालांकि ये एनसीबी की जांच के विषय है, हम लोग इस पे कुछ नहीं कह सकते, लेकिन ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। तो दोस्तों, उसके बाद से जब ये कहानी जब आस्ते आस्ते जब आगे बढ़ी और जब सामने आई लोगों के कि सुशांत सिंह राजपूत अब इस दुनिया में नहीं रहे, उसके बाद सारा आरोप Rhea Chakraborty पे लगाने गया, लग गया, लगाने क्या गया, लग गया। उसके बाद मीडिया ने इस तरह से खबर चलाया कि Rhea Chakraborty ही अब मुजरिम है, उसे अब फांसी पे लटका दो तभी सॉल्यूशन होगा। लेकिन सीबीआई ने जांच की, एसआईटी ने जांच की, एनसीबी ने जांच की, लेकिन फ़िलहाल अभी rhea जेल से बाहर है, यानी जमानत पे है। तो अभी भी जांच चल ही रही है। तो देखते हैं क्या होता है, जो भी होगा पूरी जानकारी आपको मेरे वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी। मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद था। हो सकता है ये वीडियो पाँच मिनट से ज़्यादा हो गया हो, लेकिन ये आपका नॉलेज कह सकते हैं कि आपको नॉलेज देने वाला वीडियो है, तो इसका इसके बारे में आप जरूर कमेंट करके कमेंट कर बता देना, ताकि आपको इस तरह का वीडियो सबसे पहले हमारे चैनल पे मिलते रहे। इसके लिए आपको करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल की घंटी जरूर बजा देना। तब तक के लिए आप खुश रहे, सुरक्षित रहे। जय हिंद।